2024 के लोकसभा चुनाव के साथ साथ चार राज्यों के विधानसभा चुनाव को लेकर भी देश भर में सियासत गरमाई हुई है। आपको जानकारी दे दें, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं और इन विधानसभा चुनाव को लेकर हर एक राजनीतिक दल ने कमर कस ली है। ऐसे में देखा जाए तो कांग्रेस महासचिव priyanka gandhi vadra को चुनावी कमान सौंप दी गई है। कांग्रेस खेमे में वह इन राज्यों का दौरा करती हुई नजर आ रही हैं, लेकिन दूसरी ही तरफ बीजेपी खेमे से इन राज्यों का दौरा करने के लिए आगे आ चुकी हैं केंद्रीय मंत्री smriti irani. नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. दरअसल आपको बता दें कि smriti irani जो अमेठी सीट को लेकर बार-बार दावे कर रही हैं, smriti irani जो कई बार कांग्रेस नेता और वायनाड से सांसद rahul gandhi को चुनौती दे रही हैं कि एक बार फिर से अमेठी से मैदान में उतरिए, लेकिन अब देखा जाए तो priyanka gandhi और smriti irani आमने-सामने दिखाई दे रही हैं। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि छत्तीसगढ़ के रायपुर आज पहुंची हैं priyanka gandhi vadra, जहां पर वह चुनावी हुंकार भरेंगी। लेकिन दूसरी ही तरफ छत्तीसगढ़ के विधानसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए बीजेपी ने भी एक बड़ा दांव खेल दिया है। smriti irani भी अब छत्तीसगढ़ पहुंचने वाली हैं। जी हां, जानकारी के लिए आपको बता दें कि गृह मंत्री amit shah ने 12 सितंबर से दंतेवाड़ा से कांग्रेस की अगुवाई वाली भूपेश बघेल सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला और परिवर्तन यात्रा की शुरुआत की। ये दो चरणों में होते हुए प्रदेश की सभी 90 विधानसभा सीटों से होकर गुजरेगी और इस यात्रा में केंद्रीय मंत्रियों के साथ-साथ अन्य प्रदेशों के बीजेपी के सीएम और कई दूसरे दिग्गज पहुंचकर वोटर्स को रिझाने की कोशिश करेंगे। तो ऐसे में देखा जाए यहाँ पर बीजेपी ने हर रोज परिवर्तन की अगुवाई और संबोधन के लिए एक राष्ट्रीय स्तर के नेता को जिम्मेदारी सौंप दी है। smriti irani विधानसभा चुनावों में हुंकार भरने वाले छत्तीसगढ़ अब पहुंच रही हैं, जहां पर बीजेपी की परिवर्तन यात्रा में वह शामिल होंगी और इस दौरान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की पारंपरिक सीट माने जाने वाली पाटन में एक जनसभा को संबोधित करेंगी। उनके इस दौरे को सियासी दृष्टिकोण से काफी अहम माना जा रहा है। वहीं priyanka gandhi vadra भी दुर्ग जिले के भिलाई में एक जनसभा को संबोधित करने जा रही हैं। ऐसे में देखा जाए सियासी पारा चढ़ता हुआ नजर आ रहा है। महिला आरक्षण बिल के पास होने के बाद से अब सियासत और भी तेज हो चुकी है। ऐसे में यहाँ पर सदन में जिस तरह से smriti irani ने बात रखी, कांग्रेस पर जमकर तंज कसती हुई नजर आई, लेकिन अब यहाँ पर वह प्रियंका को चुनौती देती हुई नजर आ रही हैं। दुर्ग संभाग में 8 विधानसभा सीटें हैं। इनमें से सीएम भूपेश बघेल के साथ 6 सीटों पर जीतने वाले विधायक कांग्रेस की प्रदेश सरकार में मंत्री हैं और ऐसे में देखा जाए यहाँ पर सियासी जानकार बहुत ही अहम माने जा रहे, अ, मान रहे हैं smriti irani के इस दौरे को।
तो देखना यहाँ पर यह दिलचस्प होगा कि छत्तीसगढ़ के विधानसभा चुनाव में आखिरकार बीजेपी दांवपेच जिस तरीके से खेल रही है, क्या सफल हो पाएगी? क्योंकि कर्नाटक में बीजेपी हार गई, कांग्रेस ने प्रचंड जीत हासिल की और कर्नाटक के जो फॉर्मूला है उस फॉर्मूले को मध्य प्रदेश में भी अपनाया जाएगा। लेकिन छत्तीसगढ़ में आखिरकार कांग्रेस का क्या कुछ प्रोपेगेंडा है, क्या कुछ यहाँ पर फॉर्मूला है, ये देखना भी काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प होगा। देखते हैं कि यहाँ पर smriti irani की हुंकार और priyanka gandhi vadra के चुनावी दावे से यहाँ पर जनता किस तरह से अब इम्प्रेस होती है, ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।